नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ शृष्टी श्रवास्तर देश में रेप के मामले बढ़ते ही चले जा रही है महिलाओं के खिलाफ अपराग के मामले बढ़ते ही चले जा रही है लेकिन इसे बीच पुछ ऐसे भी लोग है जो इसका फायदा उठाते है यानी जूटा केस करके लोगों को फसाते हैं और उसे पैसा ठकते हैं इसका सबसे बड़ा उधारम उत्रप्रदेश के अमरोहा से सामनी आया है जहाँ एक महिला पर आरोप लगा कि उसने जूटे रेप केस का डर दिखाकर एक व्याक्ति को ठगा है जिसका खुलासा भूच चुका है चलिए आपको भी बताते हैं पूरी खबर के बारे में जूटे रेप केस के मामले में फसाती है लोगों को बात 13 जून 2024 की है जब महिला ने डॉक्टर बिलाल को उनकी कुछ तस्वीरे दिखा कर और मुकदमे में फसाने की धमकी दी और 10 लाख रुपए की मांग की समाजिक प्रतिष्टा को ध्यार में रखते हुए डॉक्टर बिलाल ने उनकी मांगो को पूरा कर दिया लेकिन आरोपी महिला ने 15 जून को डॉक्टर बिलाल के खिलाफ दुशकर्म का आरोप लगाते वे शुकायत कर दी इससे का वीडियो वारल हो रहा है वीडियो को सचन गुपता नाम के यूजर ने पोस्ट किया है वीडियो को पोस्ट करते वे उर्णों ने लिखा है यूपी के हर जिले में ऐसा गैंग आक्टिव है जो पहले रेब की F.I.R कराता है फिर पैसा वसूलता है जो लोग पैसा नहीं दे पाते वो या तो जेल जाते है या बदनामी के डर से सुसाइट कर लेते हैं पुलिस को ऐसे मामलों में दिस पक्षता से जाच करने की ज़रूरत है ताकि बेकसोर ना फसिले तो इससे आप समस सकते हैं कि महिला हिंदू है लेकिन उस पर आरोप लग रहे है कि वो बुर्का पहन कर लोगों से पैसा ठगती है ये वीडियो बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि एक महिला बुर्का पहन कर बैठी है आसपास लोग है और वो पैसे लेकर जा रही है इसी वीडियो को लेकर दावा किया जा रहा है कि वही महिला है जो पैसे ठखती है जूटे रेट केस में फसा कर इस वाइरल वीडियो के साथ आपको छोड़े जा रही है इस खबर पर आपकी क्या राय है कमट करती जरूर बत आडिवा लाधा अजय वे लाधा, वे लाधा लाधा वे लाधा तूपभका सुखोगा नोग विए लंगा जाए निद्र निद्र असुन्द आता अंश्च मत जातिया हूं। फुम कम को की सब खोल दे कुले उन काय ये वार पासोर ने आतिया है भुल्जब भी ना भी इन्योनने की अपकुष कर देदा रख हम रहत हम दू कि आता कस्यों मेरा कि बातBut झाल सकते हैं कि बात के सबस्काद cidade आया आप दिल्लाए चल्लाए उहां करां जी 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 बास बनुट